Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास टेंथ की ज्योग्राफी से चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है एग्रीकल्चर। और इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, और वो सभी के सभी डिफरेंट कैटेगरी में, जैसे कि असर्शन बेस्ड, अ, क्वेश्चंस भी हैं, असर्शन रीजन बेस्ड कह सकते हैं, और साथ में सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस भी होने वाले हैं। तो आई थिंक सो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप from the beginning to end जरूर देखिएगा। और साथ में आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर फॉलो कर सकते हैं अगर आप इंग्लिश के रिलेटेड कुछ और वीडियोस को एंजॉय करना चाहते हैं। और साथ में अगर आपने मेरी इस वीडियो को फॉर द फर्स्ट टाइम देखा है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी देखिए और मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट जरूर कीजिए, वहाँ पर आपको और भी लिंक्स मिलेंगे। अब यहाँ स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन को लेकर। Which of the following is a cereal crop? आपको बताना है इनमें से कौन सी एक सीरियल क्रॉप है। तो ऑप्शन आपके सामने है वीट, राइस, मिलेट्स या ऑल द अबव। तो यहाँ पर हम कहेंगे जो सीरियल क्रॉप्स की कैटेगरी में आती हैं, वीट भी आते हैं, राइस भी आते हैं, मिलेट्स भी आते हैं। तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए? Yes of course correct answer यहाँ पर ऑप्शन डी है, ऑल द अबव यहाँ राइट आंसर है। और मैं चाहूँगा आपको इस वर्ड का मतलब भी पता होना चाहिए। सीरियल का मतलब होता है जो आप खा सकते हैं, ऐसे ग्रेन, ऐसे अनाज। तो हम कहेंगे खाने वाले हम वीट भी खाते हैं, राइस भी खाते हैं और इवन मिलेट्स भी खाते हैं। तो मिलेट में, मिलेट में हम कह सकते हैं ऐसे प्लांट्स होते हैं जहाँ पर आपको न्यूट्रिशियस सीड्स मिलते हैं। तो that's why they are all cereal crops. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। क्वेश्चन नंबर टू में आपको इस ब्लैंक को फिल करना है और यहाँ पर ब्लैंक में क्या आना चाहिए, मेज, ज्वार, राइस या फिर सीरियल्स। तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और यहाँ पर है, uh, dash is used both as a food and fodder. तो यहाँ पर राइट आंसर ऑफ कोर्स हम कहेंगे राइट आंसर यहाँ पर मेज है। मेज क्या होता है, जैसे कि कोई, ये भी एक, अ, सीड्स वाला वो होता है, कोई भी ऐसी आइटम, और ये दोनों तौर पे यूज़ होती है। फूड यानी जो खाने की आइटम कह सकते हैं, और फोडर होता है जो जानवरों का चारा होता है, और दोनों एंगल से इसको यूज़ कर सकते हैं। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए। Which one of the following describes a system of agriculture where a single crop is grown on a large area. जब आप लार्ज एरिया पे, बहुत बड़े एरिया पे एक सिंगल क्रॉप लगाते हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे? तो ऑप्शन आपके सामने है shifting agriculture, plantation agriculture, horticulture या फिर इंटेंसिव एग्रीकल्चर। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, हम कहेंगे यहाँ पर इस पूरी अगर स्टेटमेंट को देखा जाए तो इसके बेस पे राइट आंसर है प्लांटेशन एग्रीकल्चर, उससे नाम दिया जाएगा जब आप सिंगल क्रॉप लगाते हैं बहुत बड़े एरिया में। अब चलते हैं क्वेश्चन फोर के लिए। Which one of the following is a rabi crop. इनमें से कौन सी जो है रबी क्रॉप है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, राइस, मिलेट, ग्राम या फिर कॉटन। तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए?
तो हम कहेंगे जो रबी क्रॉप है यहाँ पर वो है ग्राम यानी जो चने होते हैं। अब रबी क्रॉप क्या होते हैं उसका भी आंसर आपको थोड़ा सा दे देता हूँ। The crops that are sown, और सोन का मतलब होता है इनको कब बोया जाता है, विंटर्स में, अक्टूबर टू दिसंबर का वो टाइम होता है जब इनको बोया जाता है। तो इसका मतलब ये कौन सी क्रॉप आती है, ये आती हैं जैसे वीट हो जाती है, और हार्वेस्ट किया जाता है summer from April to June. तो फॉर एग्जांपल वीट, पीज यानी मटर जो है वो भी इसी कैटेगरी में आप, आते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन फाइव के लिए, which one of the followings is a leguminous crop. अब आपको यहाँ लेग्यूमिनस क्रॉप की कैटेगरी बतानी है, तो कौन सी ऑप्शन उसमें करेक्ट होगी। तो ऑप्शन आपके सामने है पल्सेस, मिलेट्स, ज्वार या फिर सेसमम। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले लिग्यूमिनस का वर्ड यानी ये जो वर्ड है लिग्यूमिनस, इसका मतलब पता होना चाहिए। तो ये एक ऐसी क्रॉप होती है जो कि पीज यानी मटर की तरह होती है या फिर बीन्स की तरह होती है, यानी इनको जो है कवर, एक कवरिंग होती है एक अलग से, जिसको आप रिमूव करके इमीडिएटली निकाल सकते हैं। तो मुझे लगता है यहाँ पर राइट आंसर जो है वो पल्सेज है, क्योंकि पल्सेज भी इसी शेप में आती हैं जो लिग्यूमिनस क्रॉप की कैटेगरी में। तो यहाँ right answer option yes of course option A ही होगा, पल्सेस उस कैटेगरी में आती हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। The type of farming in which farmers clear a patch of land for cultivation is called. अब ये किस तरह की फार्मिंग होती है जिसमें जो फार्मर्स एक पैच ऑफ लैंड को क्लियर करते हैं कल्टीवेशन के लिए। तो ऑप्शन आपके सामने है slash and burning agriculture, shifting agriculture, jhuming या फिर ऑल द अबव। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, हम कहेंगे यहाँ पर जो राइट आंसर है वो सारे के सारे ही ऑप्शन करेक्ट हैं, चाहे वो स्लैश एंड बर्निंग एग्रीकल्चर हो, ये भी ऐसी होती है कि जब एक जगह पे कुछ टाइम के लिए आप एग्रीकल्चर कर लेते हैं, प्रोडक्ट यानी जो क्रॉप्स लगा लेते हैं, फिर आपको मूव करना है, और शिफ्टिंग एग्रीकल्चर भी उसी का नाम आ जाता है। तो हम कहेंगे ये सारे के सारे सेम ही हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन सेवन देखिए, the right that is leading to the division of land among successive generation is. ये कौन सा राइट है जिसमें जो लैंड का डिवीजन है वो सक्सेसिव जनरेशन को मिल जाता है, तो वो राइट कौन सा है, the right of expression, the right of inheritance, the right of education, the right of property. तो ऑफकोर्स वो राइट है option B, the right of inheritance के तहत ऐसा, ऐसा होता है कि जब लैंड जो है वो सक्सेसिव जनरेशन के पास चला जाता है, आने वाली जनरेशन के पास ट्रांसफर हो जाता है फ्रॉम फादर टू सन और उसके बाद आगे। अब चलते हैं क्वेश्चन एट के लिए। The type of farming that uses high yielding variety seeds. तो ये हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जब ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था तो उस टाइम इनको यूज़ करना स्टार्ट किया गया था, और उसी के साथ कनेक्टेड हमारा केमिकल फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, और मेन मोटिव क्या था, yes of course to obtain higher productivity. उसे क्या कहा जाएगा, subsistence farming, primitive farming, modern farming या नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, हम कहेंगे यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, उसे हम कहेंगे मॉडर्न फार्मिंग।
तो इस तरह हम कह सकते हैं कि ये सारे की सारी बातें जो हैं कनेक्टेड हैं वो है मॉडर्न फार्मिंग से कनेक्टेड। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। The state which is the largest producer of jowar in India is. अगर इंडिया में ज्वार की प्रोडक्शन की बात करें तो कौन सी स्टेट सबसे बड़ी प्रोड्यूसर है उसकी, तो ऑप्शन आपके सामने है राजस्थान, केरला, मणिपुर या फिर महाराष्ट्र। तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑफकोर्स ऑप्शन डी महाराष्ट्र वो स्टेट है जहाँ पर ज्वार की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होती है इंडिया में। अब चलते हैं क्वेश्चन टेन के लिए। The crop which is used both both as a food and fodder. तो एक बार ये क्वेश्चन फिर से थोड़ा घूम के आया तो यहाँ पर हम कहेंगे राइट आंसर क्या होगा? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे यहाँ राइट आंसर मेज है। अब चलते हैं क्वेश्चन इलेवन के लिए। Which state is the leading producer of rubber in India? तो बड़े सिंपल से क्वेश्चन हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो हम कहेंगे यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑफकोर्स ऑप्शन बी केरला की जो है वो केरला में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती है रबर की। अब चलते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व के लिए। Which is the position of India in the production of sugar cane. अगर शुगर केन की बात करें तो इंडिया की प्रोडक्शन की uh, क्या स्टेट है वो बताइए कि इंडिया में कितनी प्रोडक्शन होती है शुगर केन की। तो यहाँ ऑप्शन है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ। तो हम कहेंगे यहाँ पर इंडिया की जो पोजीशन है वो शुगर केन की प्रोडक्शन में सेकंड है और उससे पहले हम कहेंगे फर्स्ट नंबर पे क्या आता है, तो ऑफकोर्स हम कहेंगे ब्राज़ील का नाम आता है फर्स्ट में अगर वर्ल्ड की बात करें। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टीन के लिए। The variety of coffee grown in India is, यानी जो इंडिया में कॉफ़ी की वैरायटी ग्रो की जाती है उसका क्या नाम है? ऑप्शन आपके सामने है नेस्कैफी, इरेटिका, अरेबिका या फिर ब्रिसिका। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? हम कहेंगे यहाँ राइट आंसर है जो इंडिया में कॉफ़ी ग्रो की जाती है वो है arabica. Option C correct answer है। अब चलते हैं क्वेश्चन फोर्टीन के लिए। Intensive cultivation of flowers, vegetables and plants is called. अब इस जो कल्टीवेशन को क्या नाम दिया जाएगा जिसमें फ्लावर्स भी हैं, वेजिटेबल्स और प्लांट्स भी हैं, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, सेरिकल्चर या फिर वेजिटेबल कल्चर। तो यहाँ पर सभी ऑप्शंस ऐसा लगता है कि सेम ही हैं, बट राइट आंसर है ऑप्शन ए, उसे हम हॉर्टिकल्चर का नाम देंगे, ऑप्शन ए। अब चलते हैं क्वेश्चन फिफ्टीन के लिए। एन इक्वे, तो यहाँ पर an equatorial non fruit crop grown in India under special conditions and used as an important industrial raw material is. तो इक्वेटोरियल का मतलब होता है जो इक्वेटर के आसपास, अब थोड़ा सा हिंट आपके लिए हो जाएगा, और ये नॉन फूड क्रॉप है। तो नॉन फ्रूट का मतलब देखिए ग्राम यहाँ पे कट गए, पल्सेस भी कट गए, मेज भी कट गई, तो ऑफकोर्स यहाँ क्या बचा, क्योंकि ये नॉन फूड क्रॉप है तो यहाँ राइट आंसर है rubber, option D correct answer है। अब चलते हैं क्वेश्चन सिक्सटीन के लिए। Wheat, barley, gram, mustard, peas are some important. अब ये कौन सी क्रॉप्स हैं? ऑप्शन आपके सामने है खरीफ, ज़ियाद या रबी।
तो यहाँ पर थोड़ी सी करेक्शन कर देते हैं। ये एक्चुअल में जेद यानी ऐसी क्रॉप होती है जो खरीफ और रबी सीजन के बीच में लगाई जाती हैं और लास्ट में ऑप्शन जो है वो रबी और प्लांटेशन है। तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो इससे ये बात तो क्लियर हो गई कि जब हम वीट, बार्ली, ग्राम, मस्टर्ड इनकी बात कर रहे हैं तो ये जेद क्रॉप तो बीच में नहीं हो सकती। तो राइट आंसर यहाँ ऑफ कोर्स हम कहेंगे ऑप्शन सी है, रबी क्रॉप्स की कैटेगरी में आती हैं सारी की सारी। सो खरीफ क्रॉप्स अगर उनकी बात करें वो कब उनकी जो लगाया जाता है तो ऑप्शन आपके सामने है मानसून की बिल्कुल स्टार्टिंग में या विंटर्स में या with the onset of summer या समर के आने पर या फिर रेनी सीजन में। तो यहाँ पर हम कहेंगे जो खरीफ क्रॉप्स हैं वो लगाई जाती हैं with the onset of monsoon. Option A यहाँ पर राइट आंसर है। और paddy is an important, paddy को किस नाम से हम कहेंगे क्या है कि इंपॉर्टेंट कमर्शियल क्रॉप है, खरीफ क्रॉप है, प्लांटेशन क्रॉप है या ऑल दीज। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑफ कोर्स हम कहेंगे पैडी के लिए सारे के सारे ऑप्शन ही करेक्ट हैं। ये कमर्शियल क्रॉप भी है, खरीफ क्रॉप भी है और प्लांटेशन क्रॉप भी है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के लिए। Generally fodder crops are grown in, यानी अगर देखें कहाँ पर वो ग्रो होती हैं, उनको कहाँ लगाया जाता है जो फोडर क्रॉप्स होती हैं, तो ऑप्शन आपके सामने है जेद सीजन में, रबी सीजन में, खरीफ सीजन में या फिर मानसून सीजन में। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? हम कहेंगे यहाँ पर जो राइट आंसर है जे, जेद सीजन में, यानी जो फोडर क्रॉप चारे वाली क्रॉप्स होती हैं बीच में जो गैप होता है उसी दौरान लगाया जाता है उनको। तो अब चलते हैं क्वेश्चन 20 के लिए। The country that is the second largest producer of rice after China, China के बाद बताइए वो कंट्री कौन सी है जो राइस की सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होगा? तो हम कहेंगे यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी इंडिया। अब चलते हैं क्वेश्चन 21 के लिए। राइस कल्टीवेशन रिक्वायर्स, यानी राइस कल्टीवेशन अगर आप चावल की प्रोडक्शन करना चाहते हैं, चावल की क्रॉप लगाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है। तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो सभी के सभी ऑप्शंस देखिए हमें ऐसा लगता है तो उसमें उसके लिए एक तो सही बात है कि उसके लिए आपको हाई टेम्परेचर चाहिए, फिर उसके अलावा आपको चाहिए हाई ह्यूमिडिटी और एनुअल रेनफॉल अबव 100 सेंटीमीटर आपको चाहिए। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है अगर आप राइस की कल्टीवेशन करना चाहते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 के लिए। The rabi crop that requires a cool growing season and a bright sunshine at the time of ripening. जब पकने का वक्त आए तब तो चाहिए ब्राइट सनशाइन, बड़ी धूप हो, तेज धूप हो, और जब इसको लगाने का टाइम आए तो कूल ग्रोइंग सीजन होना चाहिए, ठंडा मौसम होना चाहिए। तो ये कौन सी क्रॉप हो सकती है? तो ऑप्शन आपके सामने है। आई थिंक सो अगर आप एग्रीकल्चर के बारे में थोड़ी सी भी नॉलेज रखते हैं तो ऑफकोर्स हम कहेंगे राइट आंसर ऑप्शन सी है यहाँ पर वीट, क्योंकि ये बिल्कुल ऐसे होता है जब लगाया जाता है तो थोड़ी थोड़ी ठंड स्टार्ट हो जाती है, कूल कंडीशंस होती हैं, और जब पकने का वक्त आता है तो उस टाइम हमें ब्राइट सनशाइन चाहिए और ग्रोइंग सीजन होता है वो। इनफैक्ट ये कहेंगे कि एक ऐसा टाइम होता है जब, अ, बसंत ऋतु के बाद का वक्त होता है और बैसाखी भी बोलते हैं इनफैक्ट उसको। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। So rearing of silk worm for the production of silk worm is known as, या rearing of silk worm for the production of silk worm इसको क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने है हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, सीरीकल्चर या फिर वेजिटेबल कल्चर। तो I think so it's very clear, क्योंकि अगर हम पहले ही हॉर्टिकल्चर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं तो एग्रीकल्चर तो उसका नाम या वेजिटेबल कल्चर तो उसका नाम नहीं होगा। तो यहाँ राइट आंसर बचता है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 24 के लिए। The fibre that is also known as golden fibre, यानी ऐसा कौन सा फाइबर है जिसको गोल्डन फाइबर का नाम भी दिया गया है? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर। तो ऑफकोर्स यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है jute. Option D correct answer है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के लिए। So who initiated the Bhoodan movement? अब ये आंदोलन किसने इनिशिएट यानी स्टार्ट किया था? तो ऑप्शन है महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, विनोबा भावे या फिर डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो यहाँ right answer yes of course हम कहेंगे राइट आंसर है ऑप्शन सी, विनोबा भावे ने स्टार्ट किया था ये। अब चलते हैं क्वेश्चन 26 के लिए। A type of millet rich in iron, calcium, other micronutrients and roughage is, यानी ऐसा कौन सा मिलेट है जो आयरन में रिच है तो साथ में कैल्शियम और अदर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी होंगे। तो ऑप्शन आपके सामने है बाजरा, राजमा, ज्वार या फिर रागी। तो इसके लिए हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो, अ, ऑप्शन डी है रागी। यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन 27 देखिए। अब ये आपको ब्लैंक फिल करना है, फिल इन द ब्लैंक। जैसे बार्ले के इक्वल आ जाती है रबी क्रॉप, कॉटन के इक्वल देखें तो खरीफ क्रॉप है, लेकिन सी ऑप्शन में यहाँ पर क्या आना चाहिए जो जैद क्रॉप की कैटेगरी में आएगी, तो वीट, मस्टर्ड, सोयाबीन या फिर लास्ट ऑप्शन आपके सामने है कुकम्बर। तो यहाँ ऑफ कोर्स हम कहेंगे जैद क्रॉप की कैटेगरी में क्या आना चाहिए, यस ऑफ कोर्स कुकम्बर, यानी ये थोड़ा सा टाइम होता है उस टाइम में लगाया जाता है इनको। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 के लिए। Choose the correctly matched pair about the primitive cultivation in India from the following options. अब जैसे ये सारे के सारे ऑप्शंस यहाँ पर गिवन है तो ये करेक्टली मैच्ड ऑप्शन है जो राइट है बिल्कुल। तो क्या होना चाहिए यहाँ पर, अगर दहिया की बात करें मध्य प्रदेश, कुमारी की बात करें झारखंड, और खील की बात करें आंध्र प्रदेश, और कॉमन की बात करें कर्नाटका, तो राइट आंसर ऑफ कोर्स जो बिल्कुल परफेक्टली मैच है वो है ऑप्शन ए दहिया मध्य प्रदेश, ये बिल्कुल सही आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 29 के लिए। High humidity is good for the cultivation of tea, why? ऐसा क्या रीजन है कि हाई ह्यूमिडिटी चाहिए, अ, टी की कल्टीवेशन के लिए? तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होना चाहिए, so it helps in the development of the roots, या फिर it helps in the development of the tender leaves, और it helps in the development of twigs, और it helps in the tea plant to absorb water.
तो बट यहाँ सबसे जो लॉजिकल और सबसे एग्जैक्ट आंसर वो है ऑप्शन बी, क्योंकि जो ह्यूमिडिटी होती है, हाई ह्यूमिडिटी, वो हेल्प करती है जो टी के लीव्स होती हैं उनको, टेंडर लीव्स को ग्रो करने में, उनकी डेवलप करने में। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी के लिए। Name two natural fibre except cotton. Except cotton के अलावा जो नेचुरल फाइबर हैं दो, वो कौन से हो सकते हैं? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होगा? तो हम कहेंगे यहाँ पर जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, जूट एंड हेम्प उस कैटेगरी में आते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। So millets are also called as, millets को और मिलेट्स को और किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होगा? तो हम कहेंगे यहाँ राइट आंसर है of course option B, coarse grain के नाम से जाना जाता है उनको, मिलेट्स को। अब चलते हैं क्वेश्चन 22 के लिए। Dash is an age old and primary economic activity. जब भी प्राइमरी इकोनॉमिक एक्टिविटी आती है माइंड में तो आपको भी एग्जैक्ट आंसर माइंड में स्ट्राइक करता होगा। तो हमारी जो प्राइमरी और एज ओल्ड एक्टिविटी एग्रीकल्चर ही है यहाँ पर, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। अब चलते हैं असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चंस की तरफ। तो देखिए जैसे फर्स्ट असर्शन यहाँ पर गिवन है और उसी से मैच होता है रीजन भी गिवन है। तो देखिए दोनों में क्या गिवन है, जैसे rubber requires moist and humid climate with rainfall about 200 centimetres, तो ये तो कहा गया है। रीजन है it is mainly grown in Kerala and Tamil Nadu. तो अब आपको लग रहा है कि इनका दोनों का रीजन का और असर्शन का कुछ मैच है, पहली स्टेटमेंट और दूसरी स्टेटमेंट का कुछ मैच है, दोनों किसी दूसरे से कनेक्टेड है। तो अगर हम कोट्स को देखें, कोट्स में पहला है दोनों ट्रू हैं and R is the correct explanation of A, यानी रीजन जो है उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। यहाँ देखिए सेकंड ऑप्शन है कि ठीक है दोनों ट्रू हैं ए और आर, और R is not the correct explanation of A. Third में क्या है, A is true but R is false, और फोर में है A is true, in fact A is false and R is true. तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? तो मैंने जैसा कि आपको पहले ही बोला था कि यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट गिवन, तो जैसे असर्शन भी गिवन है और रीजन भी गिवन है, बट दोनों का लिंक नहीं है। इसका मतलब क्या है कि बोथ ए एंड are वो बिल्कुल ट्रू हैं, और जैसे इसके लिए किया गया था ए में कि rubber requires moist and a humid climate with rainfall about 200 centimetre, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और रीजन को देखें, it is mainly grown in Kerala and Tamil Nadu, तो ये भी सही है। तो लेकिन दोनों का लिंक नहीं हुआ, तो इसलिए क्या हुआ, both A and R are true but R is not the correct explanation of A. तो यहाँ पर ये राइट आंसर है। अब नेक्स्ट असर्शन रीजन बेस्ड की तरफ चलते हैं। Change in cropping pattern from cereals to high value crops is seen beneficial for Indian economy.
और रीज़न क्या दिया है कि India can follow the way of successful economies by exporting farm products and importing cereals. अभी कहते हैं कि change in cropping pattern from cereals to high value crops is seen beneficial for Indian economy की चलो ठीक है, हम सीरियल्स को नहीं लगाते, यानी एडिबल ग्रेन्स को नहीं लगाते या कुछ हाई वैल्यू क्रॉप्स की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं, वो ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। और दूसरा रीज़न इसके दिए कि India can follow the way of successful economies by exporting farm products and importing cereals, cereals. तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, जो अगर कोड भी देखें, both A and R are true and R is the correct explanation of A, या both A and R are true but R जो है उसकी एक्सप्लेनेशन ए की नहीं है, A is true but R is false और A is false but R is true. तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, तो हम कहेंगे यहाँ पर जो राइट आंसर है ऑफकोर्स दोनों ही, यानी both A and R are true and R जो है उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन बनती है स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग, तो इसलिए दोनों में कनेक्शन भी हो रहा है और दोनों करेक्ट भी हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है, बिकॉज मैंने आपको यहाँ पर क्या दिया है, आपको इस एग्रीकल्चर को, यानी ये जो यहाँ पर आपको दिख रही है क्रॉप, इस क्रॉप का नाम बताना है, कौन सी क्रॉप है। इस पिक्चर को आप देखिए, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है आपके लिए। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शंस मैं आपको दे देता हूँ, ये है मेज, राइस, वीट या फिर बनाना। तो यहाँ पर right answer I think so it's very clear to you. Yes of course, ये जो प्लांट हैं ये एक्चुअल में बनाना प्लांट हैं। ये बनाना जैसे ये देखिए ये बंच लगे हुए हैं बनानास के, यहाँ पर ये थोड़े से कवर किया गया इनको, तो ये बनाना की ब्रांच है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। आप चलते हैं क्वेश्चन टू के लिए। ये भी आपका जो है पिक्चर बेस्ड है, जैसे ये पिक्चर लगी हुई है, तो इस पिक्चर में देखिए कौन सी क्रॉप हो सकती है। ये तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है, वो है कॉटन, कॉफ़ी, शुगर केन या फिर नन ऑफ दीज। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, आई थिंक सो ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। ये ऑफ कोर्स जो बच्चे थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर के बारे में जानते हैं तो इन तरीके से जो क्रॉप को देख के पहचान जाएंगे कि ये किस चीज़ की फसल है। Yes of course this is sugar cane, option C यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं सोर्स बेस्ड क्वेश्चन की तरफ। देखिए सोर्स बेस्ड में क्या होता है, जैसे एक पैराग्राफ गिवन होगा, जैसे आप कॉम्प्रिहेंशन पैसेज सॉल्व करते हैं तो वैसे ही यहाँ पर पैराग्राफ गिवन है, agriculture has been practised in India for thousands of years and sustained uses of land without compatible techno-institutional changes have hindered the pace of agricultural development. So in spite of development of the sources of most of the farmers in large parts of the country still depend on monsoon and natural fertility in order to carry on their agriculture. So for a growing population, अगर बढ़ती population की बात करें, so this poses a serious challenge. Agriculture, which provides life to more than 60% of its population, needs some technical and institutional reforms, and thus collectivization, consolidation of holdings, cooperation and abolition of zamindari, etc. were given priority to bring about institutional reforms, uh, in the country.
और वो भी कब? आफ्टर इंडिपेंडेंस। एक्चुअल में क्या है, एग्रीकल्चर की पूरी बात बताइए कि हम लोग एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड करते हैं, बट जैसे जैसे हमारे पास, अ, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, हमारे पास टेक्नोलॉजी एडवांस नहीं है और इसी वजह से हमारे सामने बड़े सारे चैलेंज आ जाते हैं। अब देखिए ये 60% से ज़्यादा लोगों को एक तरीके से लाइफ देती है एग्रीकल्चर, और कुछ टेक्निकल और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म की भी ज़रूरत है। इसलिए हमने, अ, आफ्टर जो हमें इंडिपेंडेंस मिली तो ये कुछ कलेक्टिविजेशन, कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स या कोऑपरेशन एंड एबोल्यूशन ऑफ जमींदारी, ये सब प्रायोरिटी दिए गए ताकि एक इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म लाया जा सके। तो land reform was the focus of our first 5 year plan. The right of inheritance had already led to the fragmentation of land holding, जो कि हमें चाहिए थी, necessitating consolidation of holdings. तो on the basis of this, uh, paragraph, first question है why most of the Indian farmers still dependent on monsoon in India. तो बताइए कि क्या रीज़न है कि हम लोग अभी भी, uh, इंडिया पे जो काम करने वाले लोग हैं फार्मिंग में, वो मानसून पे डिपेंड करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है due to not good source of irrigation, हमारे पास सिंचाई के सोर्सेज नहीं हैं, लेजीनेस की वजह से, या no support from the family, और ऑल ऑफ दीज। तो सबसे लॉजिकल आंसर ऑफ कोर्स हम कहेंगे फर्स्ट ही बनता है, क्योंकि हमारे पास सोर्सेज ऑफ इरिगेशन नहीं है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 2 के लिए। Choose the main source of irrigation in, in our country from the given options. अगर आपको ये ऑप्शन दिए जाएँ तो हमारे यहाँ कंट्री में ज़्यादा सबसे बड़ा सोर्स क्या हो सकता है इरिगेशन का? वेल्स एंड रेन्स यानी कुएँ और बारिश, सरफेस वाटर जो सरफेस का वाटर है, या ड्रेनेज, या पॉन्ड्स, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो हम कहेंगे कि यहाँ पर तो हमें लगता है सारे के सारे ऑप्शन ही करेक्ट हैं। हम वेल्स यानी कुएँ पे भी, बारिश पे भी, सरफेस वाटर पे भी डिपेंड करते हैं और इवन ड्रेनेज और पॉन्ड्स पे भी डिपेंड करते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 के लिए। What was the focus of the first 5 year plan? First 5 year plan का क्या फोकस था? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो आई थिंक सो जो फर्स्ट 5 ईयर का प्लान का जो मेन वो मोटिव था वो था इंडस्ट्री तो नहीं था, इंडस्ट्री क्योंकि सेकंड 5 ईयर में आती है तो फर्स्ट 5 ईयर में आता है एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 4 के लिए। Identify the one feature of Indian agriculture. आपको इंडियन एग्रीकल्चर का एक फीचर बताना है, तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है। It brings the sadness for the poor farmers और it ensures food security for the country. India is not an agriculture country और नन ऑफ दीज। बट यहाँ पर सारे ऑप्शंस को छोड़ें तो हम कहेंगे ऑप्शन बी सिर्फ जो है राइट आंसर है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर के। आई, आई थिंक सो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। सो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक जो है मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है। आप एक वीडियो को लाइक करेंगे, अगर किसी भी तरह का कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपकी हर पॉसिबल हेल्प करूंगा। सो, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखिए, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को आप विजिट कीजिए। So thank you very much and have very nice day.